Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे YouTube channel JR tutorials में। तो दोस्तों कैसे हो आप सभी लोग, पढ़ाई वढ़ाई कर रहे हो कि नहीं? देखो एग्जाम सर के ऊपर है, नाइन्थ स्टैंडर्ड स्टूडेंट्स आपको ही बोल रहा हूं मैं। देखो टेंथ के तो ऑलमोस्ट अभी खत्म होने वाला है, लगभग आठ सात आठ दिन नौ दिन के अंदर टेंथ का बोर्ड एग्जाम खत्म, फिर तो वो लोग रिलैक्स हो जाएंगे और मेरा पूरा कंसंट्रेशन यार आप सभी स्टूडेंट्स के लिए हो जाएगा। वैसे अभी भी है, आप देख सकते हो बीच बीच में आपके लिए जितना भी हो सके रिवाइज कराने की कोशिश कर रहा हूं और इसीलिए हमने हमारा LMR revision, last moment revision series की शुरुआत कर दी है हमारे प्यारे सातवीं आठवीं नौवीं के बच्चों के लिए, और स्पेशली इलेवेंथ के बच्चों के लिए तो हमने एक एलएमआर के लिए ना पूरा का पूरा एक नया चैनल क्रिएट किया है जिसका नाम है जेआर कॉलेज। तो यार मैं आप लोग से बोलना चाहूंगा कि अगर आप लोग हमें सपोर्ट करना चाहते हो यार, आप लोग भी हमारे जेआर कॉलेज नाम का चैनल को जाके सब्सक्राइब कर लेना। आप हमारे चैनल के सेक्शन में जब जाओगे, आपको पता है ना वीडियो आता है, वीडियो के बाद प्लेलिस्ट आता है, प्लेलिस्ट के बाद कम्युनिटी, कम्युनिटी के बाद जो चैनल का सेक्शन है थोड़ा स्क्रॉल करना, उसमें जेआर कॉलेज का आपको एक चैनल दिखेगा, उस पर जाके सब्सक्राइब कर देना अगर आप सपोर्ट करना चाहते हो तो, ठीक है। क्योंकि वहां पे हमने ये डिसाइड किया है कि हम इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के कंटेंट जो नए बनाएंगे हम लोग वो उस चैनल पर डालेंगे, ताकि हमारा एक सेपरेट हो जाए। यहाँ पे हमारे दसवीं तक के बच्चे रहेंगे, एकदम प्रॉपर तरीके से पढ़ाई करेंगे, और वहां पे ग्यारहवीं बारहवीं के बच्चे रहेंगे। तो इस प्रकार एक ट्यूटोरियल, और उसके नीचे वाला जूनियर भी आप जानते हो, फर्स्ट से फिफ्थ तक हमने जूनियर बनाया हुआ है, तो जेआर जूनियर्स के बच्चे छोटे वाले, आप लोग medium level like seven to tenth के बच्चे, सिक्स टू टेंथ के बच्चे, बाद में ग्यारहवीं बारहवीं उधर पे कॉलेज पे, मतलब तीन तीन कैटेगरीज रहेगी चैनल की। तो यार देखो आप लोग सपोर्ट करके तो डेफिनेटली उस लेवल का हम चैनल को बना पाएंगे, लेकिन आप लोग का प्यार चाहिए। चलो वो सब बातें होती रहेगी, अपने जो भी सीनियर्स रहेंगे ग्यारहवीं वाले उन तक ये बात पहुंचा देना, चाहे साइंस वाले हैं चाहे कॉमर्स वाले, ठीक है। चलो वो बात हो गई। अब आ जाते हैं वापस आपके टॉपिक पे। जैसा कि आप जानते हैं हमने आपके लिए एलएमआर रिवीजन जो है इसकी शुरुआत कर दी। अब एलएमआर रिवीजन में कई सारे चैप्टर्स हमने मैथ्स के बना दिए, मैथ्स वन के बना दिए, मैथ्स टू का भी बना दूंगा। साइंस का एक वीडियो लेकर आया जिसमें Study of Sound, काफी बच्चों ने कमेंट किया कि ये चैप्टर उनको एग्जाम में आने वाला है। अब Study of Sound ये चैप्टर बहुत बड़ा है और अगर आप पूरा डिटेल में पढ़ना चाहते हो तो आप सर्च कर लेना सिर्फ ninth science chapter twelve Study of Sound by JR tutorial, आपको लेक्चर बाय लेक्चर वीडियो मिल जाएगा। लेकिन आज तो रिवीजन है, एलएमआर रिवीजन है, तो मैं फटाफट से बीस पच्चीस मिनट के अंदर जितना भी मेरे को समय लगेगा इसके अंदर मैं आप लोग को ये फटाफट से ओवरव्यू दे दूंगा, यानी एक तरीके से रिवीजन करा दूंगा, ताकि जो बच्चों को थोड़ा बहुत कॉन्सेप्ट ऊपर नीचे चल रहा है, थोड़ा बहुत भूल चुका है वो, ये वो सब चीजें उसको याद आ जाए, ठीक है। तो आप लोग मेरा साथ दोगे इस वीडियो में, तो फटाफट से ये वीडियो को एंड तक देख लेना, सब चीज फटाफट से रिवाइज कराऊंगा जो जो इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर का। चलिए शुरुआत करेंगे, लेकिन अगेन जैसे मैंने बोला all chapter subject lecture videos available, आप जो भी है देखो, वीडियो देखो, पढ़ाई करते रहो, ठीक है। कंसेप्ट क्लियर करो, इंस्टाग्राम पे कनेक्ट हो जाना, टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाना और एप्लीकेशन को डाउनलोड करके इंस्टॉल करके जो भी है रख लो यार, बहुत उसमें कंटेंट आ रहे हैं, आने वाले समय में और ज्यादा मेहनत करेंगे और उस पर कंटेंट डालेंगे, ठीक है। शुरुआत करें वीडियो की। चलो सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पे Study of Sound की। तो साउंड जो होता है नॉर्मली अगर मैं बात करूं तो साउंड जो होता है it always travel in the form of waves. Sound को आपने देखा है वो कभी भी क्या होता है वेव्स के फॉर्म में ट्रैवल होता है। अब साउंड जनरली दो टाइप के होते हैं, एक होता है लॉन्जिट्यूडनल वेव्स, दूसरा होता है ट्रांसवर्स वेव्स। तो यहाँ पे मैं डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन बनाने की कोशिश करूं, अगर मैं लॉन्जिट्यूडनल वेव्स बनाऊं तो ये इस प्रकार से होता है। लॉन्जिट्यूडनल वेव्स जो होते हैं वो लगभग इस प्रकार से जो है वो प्रोपगेशन जो भी डायरेक्शन में हो रहा है, जो भी वेव्स का प्रोपगेशन का डायरेक्शन है उसी डायरेक्शन के पैरेलल में वो जा रहा है, दिख रहा है, उसी डायरेक्शन के पैरेलल में जा रहा है। लेकिन वही ट्रांसवर्स वेव की बात करूं तो ट्रांसवर्स वेव जो होता है ना वो हमेशा परपेंडिकुलर होता है। इस प्रकार से क्या होता है, जो भी, अ, वेव्स का जो प्रोपगेशन का डायरेक्शन है उसके परपेंडिकुलर में होता है। तो ये जो है आपका, ये है आपका लॉन्जिट्यूडनल वेव्स, ठीक है, ये है आपका लॉन्जिट्यूडनल वेव्स और ये आपका जो है ये आपका ट्रांसवर्स वेव है। तो generally there are two types of waves. ये आप क्वेश्चन पूछता तो नहीं है, लेकिन आप लोग, अ, अपने, अ, जानकारी के लिए आगे जाके आप इलेवेंथ में फिजिक्स पढ़ोगे तो ये सब चीज के लिए आपको थोड़ा बहुत बेसिक आइडिया होना चाहिए। Ninth is the basic, tension की बात नहीं है। तो वेव्स क्या होता है, waves always travel, uh, sorry sound क्या होता है, sound travels in the form of waves. जैसे कि पहली बात तो साउंड प्रोड्यूस कैसे होता है ये भी आप सुन लो। देखो कोई भी चीज साउंड जिसमें से निकलती है, जैसे कि मैं भी अभी कुछ बोल रहा हूं आप लोगों को सुनाई दे रहा है, आप लोग मेरे को फोन पे देख रहे होंगे या फिर कंप्यूटर लैपटॉप पे देख रहे होंगे या फिर टीवी पे देख रहे होंगे, ठीक है। अब जो भी मैं बोल रहा हूं आप लोगों को सुनाई दे रहा है, लेकिन जो मैं बोल रहा हूं वो मेरी मुंह से आवाज निकल रही है, जो मेरे मुंह से आवाज निकल रही है वो क्या है, ये एक साउंड है। तो ये कैसे निकल रहा होगा, it always forms a wave. जैसे मैंने बोला, क्या बोला कि साउंड जो होता है वो हमेशा ट्रैवल करता है, किसके फॉर्म में ट्रैवल करता है, वो वेव्स के फॉर्म में ट्रैवल करता है, ये ऑलरेडी मैंने बता दिया। तो अब जो भी मैं बोल रहा हूं ये क्या हो रहा है, वेव्स के फॉर्म में ट्रैवल हो रहा होगा, करेक्ट है, वेव्स के फॉर्म में ट्रैवल हो रहा है। और ये जो मैं बोल रहा हूं ये निकल कहां से रहा है आवाज, ये निकल रहा है मेरे वोकल कॉर्ड से। तो एक्चुअल में क्या होता है कि जहां पे भी आपको याद रखना कि साउंड वहां प्रोड्यूस होगा जहां पे वाइब्रेशन होगा, यानी कोई भी चीज का अगर वाइब्रेशन है तब जाके साउंड निकलता है, विदाउट वाइब्रेशन साउंड नहीं हो सकता। जैसे एग्जांपल के तौर पे आप देखोगे, जैसे ये मेरे पास क्या है, मार्कर है, अभी मैं ये यहां पे मारता हूं, देखो आपको थोड़ा साउंड सुनाई देगा, आपको टक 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 आवाज आया, मतलब कहीं ना कहीं मैंने इस डिजिटल बोर्ड के ऊपर ये मार्कर को स्ट्राइक किया, मारा, तो क्या हुआ, इस ये एक मटेरियल से बना हुआ है और ये डिजिटल बोर्ड जो है ये भी एक मटेरियल से बना हुआ है। तो जब मैं इसको मार रहा हूं, ठीक है, आपको सुनाई दे रहा है थोड़ा थोड़ा, ठीक है, तो जब मैं इसको मार रहा हूं तो इसका जो मटेरियल है और इसका मटेरियल आपस में टकरा रहा है, और because of that टकराना, because of that hitting, striking जो भी हो रहा है, इसका जो पार्टिकल्स होगा मटेरियल का और इसका जो पार्टिकल्स होगा वो एक दूसरे से क्या हो रहे हैं, टकरा के क्या हो रहे हैं, वाइब्रेट हो रहे हैं। तो जब टकरा के वाइब्रेट हो रहे हैं तो जब भी वाइब्रेशन होता है तो उसमें से एक निकलता है एक साउंड, और वही साउंड हमें सुनाई देता है, क्योंकि साउंड जब ट्रैवल करने लगता है वेव्स के फॉर्म में तो हमें सुनाई देता है। तो जहां पे भी हम जाए, जैसे कि आप देखो कहीं दूर से एक हॉर्न मारने का आवाज आता है, तो हॉर्न जब मार रहा है वो तो कहीं ना कहीं क्या हो रहा है, एक इलेक्ट्रिसिटी का वायर लगा हुआ है हॉर्न पे और उसका जो डायफ्राम है उस पर वो स्ट्राइक हो रहा है। तो कहीं ना कहीं जैसे घंटी हो गया, स्कूल में घंटी होती है, सबसे बेस्ट एग्जांपल, स्कूल में घंटी होती है, वो एक बॉब लटक रहा होता है, उसको हम लोग ऐसा मारते हैं, टन करके आवाज आता है। तो जब उसका वाइब्रेशन होता है, आप अभी टच करके देखना, जब घंटी बजती है ना तो वो पूरा वाइब्रेट होने लगता है, कांपने लगता है वो, ठीक है। तो वाइब्रेट हो रहा है तभी साउंड निकल रहा है। तो whenever there is a vibration sound अपने आप निकलेगा, और साउंड निकलेगा वेव्स के फॉर्म में। कौन से दो फॉर्म है, एक होता है आपका लॉन्जिट्यूडनल वेव्स का फॉर्म, दूसरा होता है ट्रांसवर्स वेव्स का फॉर्म, ठीक है। तो ये सब चीजें जो है वो आप लोग को ध्यान में रख लेनी है, ठीक है, क्लियर है। और भी क्या क्या छोटी छोटी चीजें, पूरा डिटेल में एक्सप्लेनेशन और जानना है तो आप वीडियोस देखो हमारे लेक्चर वाले, ठीक है। मैं थोड़ा फास्ट जाऊंगा। वेवलेंथ है, अब देखो एक होता है वेवलेंथ। वेवलेंथ का मतलब क्या होता है, ये जो आपको एक वेव दिख रहा है, ठीक है, इनके बीच का जो डिस्टेंस होता है that is nothing but wavelength, और उसको लैम्बडा से डिनोट किया जाता है। मतलब वेवलेंथ is nothing but जो आपका एक वेव्स और दूसरे वेव्स के बीच का जो डिस्टेंस होता है that is nothing but your wavelength, जिसको हम लोग लैम्बडा से डिनोट करते हैं। मतलब distance of waves is nothing but lambda, lambda is nothing but your wavelength. इसको कैसे बनाते हैं, उल्टा वाई, वाई आपको पता है ऐसा होता है, लेकिन इसको उल्टा बना दो, ठीक है, तो कैसा दिखेगा, ऐसा बनाओ, ऐसा बनाओ, इसको बोलते हैं लैम्डा। क्या बोलते हैं, लैम्डा। ये आपने सुना होगा शायद पहले भी, लैम्डा। तो lambda is nothing but your wavelength, ठीक है, that is the distance between the two waves, ठीक है, याद रखना। क्लियर है, याद रहेगा ये सब चीजें, तो बिल्कुल अच्छी तरीके से इसको अच्छी तरीके से लर्न कर लेना है। अगला चीज यहाँ पे बात करेंगे एम्पलीट्यूड। अब एम्पलीट्यूड क्या होता है, amplitude is nothing but the height. ये जो वेव्स का जो हाइट होता है ना, उसको हम लोग एम्पलीट्यूड बोलते हैं सरल भाषा में, ठीक है। एम्पलीट्यूड को ए से डिनोट किया जाता है एम्पलीट्यूड, तो ये आप लोग को ध्यान रखना है। फिर होता है उसके बाद टाइम पीरियड, कितना टाइम लग रहा है एक वेव्स को कंप्लीट होने में, एक ऑक्सीलेशन कंप्लीट करने में, एक ऑक्सीलेशन कंप्लीट करने में कितना टाइम लग रहा है, वो आपका टाइम पीरियड होता है, इसको टी से डिनोट किया जाता है। इसके अलावा होता है फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी मतलब टाइम का रेसिप्रोकल, ठीक है, मतलब कितना साइकिल कंप्लीट किया उतने पर यूनिट टाइम में, तो वन अपॉन टी कर दो तो आपका क्या मिल जाएगा, फ्रीक्वेंसी मिल जाएगा, जिसको न्यू से डिनोट किया जाता है। देखो ये ऐसा सिंबल आएगा जिसको न्यू बोलते हैं, क्या बोलते हैं, न्यू, एन यू न्यू, ठीक है। इसको कैसे डिनोट किया जाता है, ये सिंबल को न्यू, जैसे ये लैम्डा है वैसे ये न्यू है, याद रखना, ठीक है। तो वो क्या होता है, वन अपॉन टाइम, यानी कि कोई भी टाइम पीरियड का रेसिप्रोकल मतलब number of cycle in unit time is nothing but your frequency. तो ये सब चीजें जो मैं बहुत फास्ट तरीके से एक्सप्लेन कर रहा हूं, क्योंकि ये आप जानते हो कि ये एक एलएमआर है, और एलएमआर में बस यही मकसद होता है हमारा कि आपको चीजें रिवाइज कराया जाए, याद दिलाया जाए। तो आपको ये ऊपर ऊपर से बता के मैं रिवाइज करवा रहा हूं। बाकी अगर कोई बच्चा ऐसा है जिसको पूरा कॉन्सेप्ट आता ही नहीं है, पहले से उसने कभी पढ़ा ही नहीं है ना, तो उनके लिए सबसे पहले रिकमेंडेशन मेरा यही रहेगा कि आप जाके हमारे इस चैप्टर का रिकॉर्डेड लेक्चर वीडियोस देख लो, वो एक बार क्लियर हो गया तो ये पंद्रह बीस मिनट में जो भी मैं कराने वाला हूं ये आपको बहुत ईजिली समझ में आएगा और आपका रिवीजन बहुत स्ट्रांग हो जाएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं अगले टॉपिक पे, जो कि है दोस्तों वेलोसिटी। अब देखो वेलोसिटी क्या होता है, तो ये जो टॉपिक है हमारा ये है क्या है एक्चुअल में, वेलोसिटी ऑफ साउंड है। इसका मतलब मेन मकसद क्या है बताने का कि साउंड जो होता है उसका भी एक स्पीड होता है, उसका भी एक वेलोसिटी होता है। जैसे जैसे मैंने बोला कि कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ आवाज जो होती है वो हम लोग को बहुत दूर से सुनाई देती है, ठीक है, लेकिन वो आवाज उतनी दूर हो रही है फिर भी हमारे कानों तक पहुंच रही है, और कितनी जल्दी पहुंच रही है कितनी लेट पहुंच रही है वो डिपेंड करता है साउंड की स्पीड पे। तो नॉर्मली क्या होता है, जो स्पीड होता है ना, मतलब सॉरी जो साउंड होता है उसका भी एक गति होती है, उसकी भी एक स्पीड होती है, उसकी एक वेलोसिटी होती है, उसको कैसे कैलकुलेट किया जाता है। तो हम एक चीज जानते हैं, बचपन से हमको सिखाया गया, जब से हमने साइंस पढ़ना शुरू किया हमको एक चीज पता है, क्या पता है कि velocity is equal to distance upon time. क्या होता है, वेलोसिटी जो भी होता है वो होता है किसी का भी डिस्टेंस और उसका अपॉन टाइम। तो velocity is equal to distance upon time. लेकिन हम एक चीज जानते हैं कि जो साउंड निकलती है वो वेव्स के फॉर्म में निकलती है, और वेव्स के फॉर्म में जब भी निकलती है वो, जैसे मैंने आपको बताया कि ये वेव्स के फॉर्म में निकल रही है, तो वेव्स के फॉर्म में निकल रही है मतलब कहीं ना कहीं डिस्टेंस उसका क्या होगा, that is एक वेव्स के बीच का डिस्टेंस होगा, और डिस्टेंस को हम लोग क्या बोलते हैं, लैम्डा। यानी कि यहाँ पे जो डी है मेरा, जो डिस्टेंस है उसको मैं क्या लिखूंगा, लैम्डा लिखूंगा, और टाइम तो टाइम ही रहेगा, टी रहेगा। तो velocity is equal to lambda by T. अभी अभी मैंने एक चीज और पढ़ा है कि वन अपॉन टाइम जो होता है वो फ्रीक्वेंसी होता है, जिसको न्यू बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे वन अपॉन टी है ना, v is equal to lambda by T है, तो इसको मैं कैसे लिख सकता हूं, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं क्या? देखो यहाँ पे ध्यान से, is equal to ये लैम्डा वैसे का वैसे ही रखा और ये वन अपॉन टी लिख सकता हूं और ये वन अपॉन टी की जगह पे न्यू लिख सकता हूं, तो ये लैम्डा वैसे का वैसे ही और ये वन अपॉन टी की जगह पे न्यू। तो एक्चुअल में मेरा क्या फॉर्मूला बन गया, v is equal to lambda multiply by nu, ठीक है। और ये क्या बन गया, ये फॉर्मूला बन गया। मतलब इसको अगर मैं कैसे लिख सकता हूं, वर्ड्स में कैसे लिख सकता हूं कि velocity of sound is equal to wavelength. Lambda का मतलब क्या होता है, वेवलेंथ होता है, तो वेवलेंथ मल्टीप्लाई बाय न्यू का मतलब क्या होता है, फ्रीक्वेंसी। यानी कि अगर मैं कोई भी साउंड वेव्स का फ्रीक्वेंसी जो है और उसके वेवलेंथ को मल्टीप्लाई कर दूं तो हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा उसका वेलोसिटी ऑफ साउंड। और इसके बेस पे कई सारे न्यूमेरिकल्स आते हैं, तो न्यूमेरिकल्स में करवा चुका हूं ऑलरेडी, हमारे लेक्चर वीडियोस देखना, उसमें न्यूमेरिकल मिलेगा। लेकिन एक न्यूमेरिकल लाया हूं जो मुझे लगता है इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में पूछ सकता है, जो मैं लास्ट में कराऊंगा या वीडियो के एंड में कराऊंगा, ठीक है। तो लास्ट तक बने रहना, ज्यादा टाइम नहीं लूंगा। जैसा मैं जानता हूं कि आप लोगों का टाइम भी कीमती है और ये रिवीजन जो होता है बहुत फास्ट करवाया जाता है, तो इसके लिए मैं फटाफट सब चीजें ले रहा हूं ताकि यार पंद्रह बीस मिनट, आधा घंटा जो भी लगे, मतलब इस वीडियो को बनने में उतना ही टाइम जाएगा और आप लोग फटाफट से इस वीडियो को टू एक्स की स्पीड यानी one point five, one point seven five या फिर टू एक्स जैसा आपको सही लगे, क्योंकि वैसे भी मैं बहुत फास्ट बोलता हूं तो आपको लग रहा है कि और स्पीड बढ़ाना चाहिए ताकि आपका टाइम बचाए, तो one point five, one point seven five x की स्पीड से आप देख सकते हो वीडियो को, ताकि आपका फटाफट से रिवीजन हो जाए, ठीक है। समझ में आ रहा है? चलो आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्या है हमारा, नेक्स्ट है यहाँ पे ऑडिबल साउंड। अब ऑडिबल साउंड का मतलब क्या होता है, देखो जनरली जो साउंड होता है, आपने ये चीज पढ़ा होगा पहले भी, जो साउंड होते हैं ना वो तीन प्रकार के होते हैं। मतलब एक ऐसा साउंड होता है जो इंसानों को सुनाई नहीं देता है, एक ऐसा साउंड होता है जो इंसान सुन सकता है, और एक ऐसा साउंड होता है जो इंसान के लिमिट के बाहर चला जाता है। तो ऐसे तीन टाइप के साउंड होते हैं जिसका डेफिनेशन मैं आपको बताऊंगा। पहला है ऑडिबल साउंड, दूसरा है इंफ्रा साउंड, तीसरा है अल्ट्रा साउंड। तो पहला है ऑडिबल साउंड। तो ऑडिबल साउंड क्या होता है, अगर मैं आपको बता दूं कि ऑडिबल साउंड एक ऐसा साउंड होता है जिसकी फ्रीक्वेंसी, आपको पता है कोई भी साउंड की फ्रीक्वेंसी होती है तो ट्वेंटी हर्ट्ज से लेके ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज, ठीक है, ट्वेंटी हर्ट्ज। हर्ट्ज क्या होता है, एच जेड मतलब हर्ट्ज, इसको ऐसा लिखते हैं हम लोग, ठीक है। फ्रीक्वेंसी जो होती है ना उसका यूनिट जो होता है वो हर्ट्ज होता है, H E R T Z, जिसको शॉर्टकट में हम लोग एच जेड लिखते हैं, एच जेड, तो हर्ट्ज होता है। तो 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज तक अगर कोई भी साउंड निकल रहा है, जैसे मैं अभी आवाज निकाल रहा हूं, मैं आवाज निकाल रहा हूं, आप मुझे सुन पा रहे हो, तो मतलब मेरी फ्रीक्वेंसी जो रहेगी, मेरी साउंड की जो फ्रीक्वेंसी है, वेव्स जो पहुंच रही है आपके पास, वो वेव्स की जो फ्रीक्वेंसी है वो है लगभग 20 से लेकर 20,000 के बीच में, और इसीलिए आपको सुनाई दे रहा है। लेकिन अगर वही, वही साउंड अगर लेस देन हो जाए, लेस देन हो जाए 20 हर्ट्ज से, मतलब ये 20 हर्ट्ज जो है, जो सबसे मिनिमम लिमिट था, उसके भी नीचे अगर साउंड पहुंच जाए, मतलब साउंड की फ्रीक्वेंसी जो है वो 20 हर्ट्ज से भी नीचे फ्रीक्वेंसी है उसकी, तो वो साउंड हमें सुनाई नहीं देगा, और इसीलिए इसको बोलते हैं इंफ्रा साउंड। समझ में आ रहा है? ये साउंड को ऑडिबल क्यों कहा जाता है? क्योंकि ऑडिबल का मतलब होता है सुनाई दे सकने वाला, कोई भी चीज जो सुनाई दे सकता है उसको ऑडिबल कहते हैं। मैं बोलता हूं ना कभी-कभी आप लोग को लाइव सेशन में, am I audible to you, क्या मैं आपको सुनाई दे रहा हूं, तो आप बोलते हो यस यस, कमेंट करते हो, करेक्ट है। उसी प्रकार यहां पे ये 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक अगर फ्रीक्वेंसी है साउंड वेव्स की, तो वो हमें ऑडिबल होगा। That's why इसका नाम हमने क्या रखा है, ऑडिबल साउंड, ठीक है। अब ये जो ऑडिबल साउंड है हम इंसान हम लोग अपने सुन सकते हैं, लेकिन जो दूसरा मैंने बोला इंफ्रा साउंड, उसका जो फ्रीक्वेंसी होता है वो 20 हर्ट्ज से नीचे होता है, तो इसका साउंड हम नहीं सुन सकते। तो ये जो इंफ्रा साउंड होता है दोस्तों, इसकी अगर मैं बात करूं, ठीक है ना, ये जो डॉग्स वगैरह होते हैं, ठीक है ना, डॉग्स होता है, कैट्स होते हैं, डॉल्फिन्स होते हैं, ठीक है ना, ये सब जो होते हैं ना, डॉल्फिन्स वगैरह होते हैं, ये सब लोग जो है इंफ्रा साउंड को सुन पाते हैं। मतलब ये जो सबसे नीचे वाली जो आवाज होती है, खासकर देखो कभी-कभी ना मैं आपको एक चीज समझाता हूं, अर्थक्वेक आता है, अर्थक्वेक, अब अर्थक्वेक जो होता है ना उसमें भी एक साउंड होता है। तो आपने देखा है कभी-कभी कि अर्थक्वेक आने के पहले ये जो पक्षी होती है, डॉग कैट्स होते हैं, वो एक अलग तरीके से बिहेव करते हैं, क्योंकि यार उनको एक जो आवाज है ना जो हमको सुनाई नहीं दे रही है। यहाँ पे इतने सारे साउंड है आपको दिख रहे होंगे, अब फॉर एग्जांपल आप तो मुझे नहीं देख पा रहे हो, मेरे को देख रहे हो, लेकिन मेरे रूम में क्या क्या चीजें वो आप लोग ने शायद देखा होगा, हमारे जो ब्लॉगिंग चैनल है उसमें मैंने पूरा सेटअप बताया। तो यहाँ मेरे एसी है, वहां मेरा फैन है, ऊपर लाइट है, ये पीछे डिजिटल बोर्ड है, यहाँ पे मेरे जो अवार्ड्स है वो रखे हुए हैं, ठीक है, बाकी उधर पे वाईफाई। तो ये सभी का ना कुछ ना कुछ साउंड निकल रहा है, लेकिन मुझे एसी का साउंड हल्का हल्का सुनाई दे रहा है कि यार एसी जो है हवा फेंक रहा है, उधर पंखा चल रहा है तो उसका साउंड मेरे को सुनाई दे रहा है। लेकिन इसके अलावा भी ये रूम में कई सारे साउंड होंगे जो कि ट्वेंटी हर्ट्ज के नीचे वाली फ्रीक्वेंसी के होंगे, और that's why वो साउंड मुझे सुनाई ही नहीं दे रहा है, ठीक है। तो अगर मुझे सुनाई नहीं दे रहा है तो इसका मतलब साउंड है ना, सुनाई नहीं दे रहा है, मुझे नहीं दे रहा है, लेकिन हो सकता है किसी और को तो दे रहा हो ना। तो ऐसे भी बहुत सारे जानवर हैं जिनकी हियरिंग कैपेबिलिटी अलग होती है, उनको अलग तरीके से भगवान ने बनाया हुआ है, हमको अलग बनाया, बीस हर्ट्ज से लेकर ट्वेंटी थाउजेंड तक सुन सकते हैं भैया, लेकिन बीस के नीचे वाले जो है कुछ ऐसे एनिमल्स होते हैं, डॉग कैट डॉल्फिन वगैरह, ये सब सुन पाते हैं, और इसी को इसको कहा जाता है इंफ्रा। इंफ्रा मतलब कम, तो इंफ्रा साउंड कहा जाता है लेस देन ट्वेंटी हर्ट्ज। और एक जो होता है दोस्तों जिसको कहा जाता है दोस्तों अल्ट्रासाउंड। अब अल्ट्रासाउंड जो होता है इसका जो फ्रीक्वेंसी होता है वो ज्यादा होता है ट्वेंटी थाउजेंड से भी, मतलब जो हमारा हायर लिमिट था, हमारा जो हायर लिमिट था ट्वेंटी से ट्वेंटी थाउजेंड का, उससे भी ज्यादा। तो जैसे मैंने बोला कि अगर बीस से लेके ट्वेंटी थाउजेंड तक के बीच में है तो मैं सुन पाऊंगा, लेकिन ट्वेंटी के नीचे है तो भी नहीं सुन पाऊंगा, जिसको इंफ्रासाउंड बोलते हैं। लेकिन ट्वेंटी के ज्यादा है, ट्वेंटी थाउजेंड के भी ज्यादा है तो मैं भी तो भी नहीं सुन पाऊंगा, उसको बोलते हैं अल्ट्रासोनिक साउंड। क्या बोलते हैं? अल्ट्रासाउंड। इसको एक और नाम से जाना जाता है अल्ट्रासोनिक। ये आपने नाम सुना है अल्ट्रासोनिक, अल्ट्रासोनिक मिसाइल्स, अल्ट्रासोनिक, तो इसको अल्ट्रासोनिक साउंड कहा जाता है, और ये भी बहुत खतरनाक चीज होता है, ठीक है ना। तो ट्वेंटी थाउजेंड से ज्यादा रहता है तो उसको हम लोग बोलते हैं अल्ट्रासोनिक साउंड। क्लियर? और यहां पे जो जानवर होते हैं जो अल्ट्रासोनिक साउंड को सुन पाते हैं वो बैट्स हो सकते हैं, चूहे, माइस हो सकते हैं, या फिर आ, कुछ डॉल्फिन्स वगैरह भी होते हैं जो अल्ट्रासोनिक साउंड को सुन पाते हैं। Dolphins, P H I N, dolphins, ठीक है। खासकर चमगादड़, आपको पता है चमगादड़ इको प्रोड्यूस करते हैं। इको मैंने आपको एक्सप्लेन किया हुआ है ऑलरेडी, ठीक है, चैप्टर्स में पढ़ाया था। तो इको जो होता है ना, जैसे आपने कभी गए पहाड़ के इलाके पे, राहुल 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 राहुल, तो ये जो रिपीटिंग आवाज होता है उसको, आवाज होता है उसको इको बोलते हैं। स्लो स्लो होते जाता है due to some physical concept, ये मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है। तो ये जो बैट होते हैं, ये बैट ना एक्चुअली देख नहीं सकते क्लियरली, लेकिन ये अपने मुंह से अल्ट्रासोनिक साउंड निकालते हैं जो हमें सुनाई नहीं देगा, लेकिन उनको समझ में आ रहा है। जब रात में चमगादड़ बिना डरे उड़ते हैं, आपने देखा है चमगादड़ कितने उड़ते रहते हैं, अंधेरे में भी उड़ते रहते हैं, लेकिन उनको दिख तो नहीं रहा है लेकिन उन्होंने साउंड प्रोड्यूस किया है। तो अल्ट्रासोनिक साउंड क्या करता है, जब अल्ट्रासोनिक साउंड चमगादड़ के मुंह से, बैट्स जिसको बोलते हैं, उसके मुंह से जब निकल रहा है तो समझ लो सामने कोई ऑब्स्टेकल आ गया, कुछ रुकावट आ गया, कुछ पत्थर है, कुछ बिल्डिंग है, कुछ पेड़ है, तो आवाज जो लोग ने निकाला, तो आवाज जो निकाल रहे हैं वो किसी से जाके टकराएगा, किसी पत्थर से, पेड़ से, बिल्डिंग से टकराएगा और रिटर्न आएगा उनके कानों तक। तो उतने देर में वो लोग कैलकुलेट कर लेते हैं, मतलब उनके दिमाग में क्या होता है, कैलकुलेशन होता है, मतलब इन शॉर्ट एक जजमेंट होता है कि वो लोग ने आवाज निकाला और आवाज निक, वो निकालते रहते हैं, आवाज अल्ट्रासोनिक साउंड निकालते रहते हैं, आवाज निकाल रहे निकाल रहे निकाल रहे, जहां से टकरा के रिटर्न आ गया तो उनको समझ में आ गया कि यार यहां से टकरा के रिटर्न आया मतलब यहां पे कुछ है, तो अपना डायरेक्शन चेंज कर लेते हैं। तो इस प्रकार से वो लोग काम करते हैं। और यही सेम चीज अल्ट्रासोनिक साउंड जो होता है वो यूज होता है आपके सोनार टेक्निक में, that is sound navigation and ranging, बड़े बड़े शिप्स में, बड़े बड़े इसमें। इसका टॉपिक है, मैं बताऊंगा, मजा आएगा आप लोग को। आपने ये पिक्चर देखी है क्या, गाजी अटैक, उसमें अल्ट्रासोनिक साउंड का यूज किया गया था। नीचे पानी की गहराई कितनी है, क्या है उसके नीचे, दूसरी शिप तो नहीं है, ठीक है, सबमरीन्स, ये सब चीज़ का कॉन्सेप्ट है। कभी कभी मूवी अच्छी अच्छी देख लिया करो, नॉलेज मिलता है इससे, ठीक है, समझ में आ गया। अब बात करेंगे अल्ट्रासोनिक साउंड का यूज क्या है। तो मैं बहुत अच्छा इसका यूज है, एग्जाम में पूछा जाता है क्या क्या यूजेस है, मैं फटाफट बता देता हूं। तो सबसे अच्छा इसका यूज होता है समुद्र के जहाज में, सी शिप्स, समुद्र के जहाज में इसका यूज किया जाता है कई सारे जगह पे, ठीक है ना। फिर कभी कभी इसमें ना एक अच्छा आ, ये होता है, मिल्क को स्टरलाइज करता है। स्टरलाइज मतलब क्या होता है, बैक्टीरिया को किल करता है, ठीक है। कभी कभी दूध वगैरह में ना बैक्टीरिया आते हैं, तो बैक्टीरिया को, बैक्टीरिया अपना मिल्क को क्या करते हैं, अल्ट्रासोनिक साउंड उसमें पास किया जाता है, जिसके हेल्प से क्या हो जाता है, जो हार्मफुल बैक्टीरियाज वगैरह जो होते हैं दूध में वो किल हो जाते हैं। तो स्टरलाइज करने के लिए काम आता है, ठीक है, अल्ट्रासोनिक साउंड। इसके अलावा और भी बहुत सारी चीजें हैं। नॉर्मली आपने देखा होगा कि हम लोग को सोनोग्राफी करने बोलते हैं, इंटरनल ऑर्गन्स कैसा दिखता है, इंटरनल ऑर्गन्स का इंस्पेक्शन के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। फिर कोई भी मेटल्स के अंदर, कोई मेटल्स के अंदर क्रैक्स है क्या, टूटा हुआ तो नहीं है, क्रैक्स वगैरह तो नहीं है, उसको चेक करने के लिए। कभी कभी क्या होता है, कुछ मेटल का टुकड़ा है, मान लो कि आपके पास कुछ मेटल का टुकड़ा है, ठीक है, अब उसमें अल्ट्रासोनिक साउंड पास किया गया है, ठीक है, अब अल्ट्रासोनिक साउंड उसमें पास किया गया तो जहां पे क्रैक होगा वो वहां से निकल जाएगा बाहर, लेकिन जहां क्रैक नहीं होगा वो टकरा के रिटर्न आएगा। तो जहां क्रैक होगा वो तो बाहर निकल गया, तो पता चल जाएगा कि यहाँ पे क्रैक है। बहुत माइनर, मतलब छोटे छोटे जो हम लोग के आंखों से दिखाई नहीं दे सकते उतने छोटे छोटे क्रैक को ये अल्ट्रासोनिक साउंड जो है वो डिटेक्ट कर पाता है। इसके लिए अलग अलग इंडस्ट्रीज में, फैक्ट्रीज में ये जो अल्ट्रासोनिक साउंड है इसका इस्तेमाल किया जाता है, जो नॉर्मली हम लोग को ह्यूमन बींग को सुनाई नहीं देगा, लेकिन जो मशीन्स होते हैं वो पकड़ लेते हैं बराबर तरीके से, ठीक है। फिर इंटरनल ऑर्गन्स, आपने देखा है सोनोग्राफी टेक्निक वगैरह होते हैं, जो प्रेग्नेंट वीमेन होते हैं या फिर कुछ आपको इंटरनली पेन हो रहा है, दुख रहा है, किडनी स्टोन वगैरह होता है, तो उस टाइम पे वो इंस्पेक्शन करने के लिए अल्ट्रासोनिक साउंड को पास किया जाता है। अगर वो टकरा रहा है तो मतलब कुछ ना कुछ चीजें हैं, अगर वो नहीं टकरा रहा है मतलब साफ है। तो इस प्रकार से एक इमेज बनता है उसका, आपने देखा है एक रिपोर्ट आता है अल्ट्रासोनिक साउंड का, मम्मी मम्मी या फिर पापा से पूछना, ये सब चीज वो लोग अच्छे से बता पाएंगे, ठीक है। चलो अब बात करेंगे अगले टॉपिक पे जिसका नाम है रिवर्बरेशन। ये भी बहुत बेहतरीन टॉपिक है। क्या होता है रिवर्बरेशन, देखो ध्यान से, जैसे मैंने बोला था कि ये चैप्टर को बहुत फास्ट पढ़ाऊंगा मैं, तो इसके लिए इतना फास्ट पढ़ा रहा हूं कि आप लोगों को बस कॉन्सेप्ट दिमाग में रह जाएगा। देखो बाकी चीजें तो आपको लर्न करनी पड़ेगी।
पेपर आके आपका लिख नहीं सकता, अगर ऐसा होता तो मैं लिख लेता, ठीक है, कि यार बैठे बैठे यहाँ पे लिख रहा हूँ और जो हमारे लाखों प्यारे बच्चे हैं उनका पेपर ऑटोमेटिकली लिख पाओ। लेकिन मेरा काम है दोस्तों, मैं पढ़ा के दूंगा जितना हो सके, पूरा साल भर आपके लिए पढ़ाया, ठीक है, जितना हो सके रिवाइज। पिछले साल भी एलएमआर, पिछले साल तो एससीआर लॉन्च किया था, आप, आपको अगर याद होगा, आप आज भी सर्च करोगे एससीआर मिलेगा आपको, शॉर्टकट रिवीजन। आज हमने LMR रिवीजन लॉन्च किया हुआ है, तो एलएमआर मतलब और ज़्यादा अच्छे तरीके से मैं पढ़ा रहा हूँ, लेकिन ये मेहनत जो एक्स्ट्रा हम लोग कर रहे हैं ये आप ही के लिए है, ताकि यार आप लोग को रिवीजन हो जाए और आप लोग और अच्छे तरीके से मन लगा के अपना सेल्फ स्टडी करो, लर्न करो, चीज़ों को याद करो, क्वेश्चन आंसर्स को याद करो, ताकि एग्जाम में अच्छे तरीके से लिख के अच्छे मार्क्स लेकर आ पाओ। तो ये मेहनत आप ही के लिए है, ठीक है। तो रिवर्बरेशन क्या होता है, जैसे मैं एग्जांपल के तौर पे समझाता हूँ। समझ लो कि मेरे पास क्या है, एक ऑडिटोरियम है, ठीक है, यहाँ पे एक बंदा है, ठीक है, एक आदमी खड़ा हुआ है, वो क्या कर रहा है, सिंगिंग कर रहा है या फिर कोई भाषण दे रहा है, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे लोग बैठे हैं, यहाँ पे ऑडिटोरियम में बहुत सारे क्या लोग बैठे हैं, ऊपर ऊपर जाके ऐसा लोग बैठे हुए हैं, ठीक है, बहुत सारे लोग क्या है, बैठे हुए हैं, ठीक है। अब क्या हो रहा है, ये कुछ बोल रहा है, तो ये जब कुछ बोलेगा तो नॉर्मली क्या होता है कि जो सबसे आगे जो बैठने वाले लोग हैं, यहां तक जो आवाज है वो बहुत अच्छी तरीके से आएगी, ठीक है। लेकिन what about the पीछे वाले बैक बेंचर्स? जब मैं भी, हम लोग जब स्कूल कॉलेज में होते तो हम लोग एकदम लास्ट नहीं बैठते थे, लेकिन हम लोग third last, second last bench पे बैठते थे। कभी कभी अगर खाली मिल गया तो लास्ट बेंच पे भी बैठते थे, मजा आता था, क्योंकि यार थोड़ा सा गॉसिप्स करते थे, बातचीत करते थे और मजा भी आता था, ठीक है ना। कोई बोरिंग लेक्चर आ गया तो हम लोग लास्ट बेंच पे बैठते थे, और मुझे लगता है आप में से भी कई सारे लोग हैं जो लास्ट बेंचर्स होंगे, ठीक है। लेकिन कोई ऐसे प्राउड मोमेंट वाली बात नहीं होती। बहुत सारे लोग ना इसको आगे लेके जाते हैं और हम तो लास्ट बेंचर, ऐसा कुछ ये नहीं होता है। मैं लास्ट बेंचर पे भी बैठ के टॉप कर सकता था, फर्स्ट बेंच पे भी बैठ के, तो it is not about the bench and all. ये आपके ऊपर होता है कि आपके फ्रेंड्स कैसे हैं वहां पे। अगर आपके फ्रेंड्स अच्छे हैं ना तो आप लास्ट बेंच पे भी बैठ के पढ़ाई कर सकते हो और मस्ती भी कर सकते हो, ठीक है। लेकिन आपके साथ अगर कोई बैठने वाला ही नहीं है तो फिर क्या ही फर्स्ट बेंच, क्या ही लास्ट बेंच, तो उस प्रकार से होना भी चाहिए। लेकिन देखो, हमें लाइफ में सब कुछ करना चाहिए। मैं ऐसा नहीं बोलता हूँ कि लाइफ सिर्फ पढ़ाई ही होती है, लाइफ सिर्फ पैसे ही होते हैं, ऐसा नहीं होता है। मैं एक, एक जिंदगी का एक अच्छा रूल बताता हूँ आप लोग को, ठीक है, जो मुझे ऐसा लगता है। आज मेरी एज 27 लगभग है, तो यहाँ पे मैंने एक बात क्या सीखी पता है कि आप जिंदगी में करोड़ रुपया भी कमा लोगे ना और सिर्फ पैसा है आपके पास, तो भी आपको मजा नहीं आएगा। आप बोलोगे कि चल मैं ये खा लेता हूँ, ये घूम लेता हूँ, यहाँ मैं खा लेता हूँ, ये कार खरीद लूंगा, यहाँ घूम लूंगा, तो कितना करोगे, आपको मजा नहीं आएगा। लेकिन वही अगर थोड़े मीडियम लेवल के भी पैसे हैं, मतलब ऐसा नहीं बोल रहा कि एकदम कम, मीडियम लेवल के भी पैसे हैं, लेकिन आपके पास आपके दोस्त है जो बचपन की यादें ताज़ा करे, ठीक है ना, आपके पास आपकी फैमिली है, आपकी बीवी है, आपके बच्चे हैं, आपके माँ बाप है, आपके भाई बहन है, और आपके कुछ अच्छे ऐसे फ्रेंड्स हैं जिनको कुछ ना कुछ आपके सीक्रेट्स पता हो, तो वो जो मजा आता है ना लाइफ जीने का, वो अलग ही लेवल का होता है, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखना, life is all about the balance. Life में बैलेंस होना बहुत जरूरी है, वो बैलेंस बना के चलना। तो मैं आप लोग को ये सब चीज क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि आप लोग का अभी लर्निंग फेज है, तो आप लोग को स्टडी तो करना ही है, एकदम एक्सट्रीम लेवल का करना है, लेकिन साथ साथ में आपकी लाइफ को भी थोड़ा सा चिल आउट करके चलना है और सब चीज बैलेंस करके चलना है। थोड़ा बहुत स्किल्स भी होना चाहिए, थोड़ा बहुत पढ़ाई भी होना चाहिए, ठीक है, मार्क्स भी अच्छे होने चाहिए, थोड़ा बहुत मस्ती में भी नाम होना चाहिए कि ये बच्चा मस्ती भी करता है, लेकिन अचानक से एग्जाम में टॉप कर रहा है, अरे ये बच्चा मस्ती खोर था, मेरे को तो लगा ये ये बच्चा टॉप करता है, मेरे को तो लगा ये मस्ती खोर था। तो ऐसे कॉमेंट्स आने टीचर के, जैसे मेरे साथ हुआ था ये ट्वेल्थ में, मैंने अपने पूरे डिवीजन में टॉप किया था ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में। तो मेरे जो टीचर्स थे वो लोग बोलते थे अरे यार ये मुझे लगता था कि ये बच्चा मीडियम लेवल का होगा, नॉर्मली मस्तीखोर था, कभी कभार बंक भी करता था लेक्चर्स। मेरे फादर को भी एक बार बुलाया गया था कॉलेज में, तो बाद में जब रिजल्ट आया मैं टॉप कर लिया, तो लोग बोलते, टीचर्स ने बोला अरे मेरे को तो बिलीव नहीं हो रहा है कि इसने टॉप किया। तो ये ऐसे कॉम्प्लीमेंट लगता है, बहुत अच्छा लगता है। तो ये सब चीज आपके साथ भी होना चाहिए यार, मजा आएगा लाइफ में। तो जैसा मैं बता रहा था रिवर्बरेशन क्या होता है कि एक बंदा है जो बोल रहा है यहां तक सुनाई दे रहा है, लास्ट बेंच का क्या, लास्ट बेंच वाले तो सुन ही नहीं पाएंगे। तो यहाँ पे क्या होता है, एक रिवर्बरेशन टेक्निक लगाया जाता है। Reverberation technique is nothing but कुछ ऐसे सिस्टमैटिक यहाँ पे लगाए जाते हैं सीलिंग के ऊपर, या फिर कुछ ऐसा बनाया जाता है कि यहाँ पे जो भी बंदा जो बोल रहा है ना वो यहाँ से आवाज टकराएगा लास्ट पे जाएगा, यहाँ से टकराएगा लास्ट पे जाएगा, यहाँ पे भी डायरेक्ट जाएगा, यहाँ से टकराएगा इधर जाएगा। मतलब जो साउंड है वो कहीं ना कहीं किसी ऑब्जेक्ट पे जो जैसा बनाया जाता है वो टकरा के आपके कानों तक पहुंचेगा। यानी कि चाहे आप पहले बैठे हो, चाहे आप पहले बैठे हो, देखो ध्यान से जो बता रहा हूं, चाहे आप यहां बैठे हो, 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 आपको सेम साउंड सुनाई देगा, इक्वल साउंड सुनाई देगा। और ये आपने नोटिस किया होगा, कभी मूवी देखने गए हो, पिक्चर हॉल, थिएटर देखने गए हो, थिएटर में, थिएटर में पिक्चर देखने गए हो कि नहीं, थिएटर में हो गए, ऑडिटोरियम में गए हो कि नहीं, तो कभी ऐसा आपको महसूस हुआ कि पिक्चर तो आगे फ्रंट पे चल रही है और हम सबसे लास्ट वाली सीट बुक करते हैं जो सबसे महंगी वाली होती है। मैं गया था बीच में, ठीक है, तो सबसे लास्ट वाली जो सीट होती है ना उसकी प्राइस ज्यादा होती है, क्यों? क्योंकि वो एकदम टॉप पे होता है, हम लोग को एकदम सामने सामने दिखाई दे रहा होता है। लेकिन यार क-, कभी लोग तो ऐसा सोचते होंगे कि यार वो तो पिक्चर आगे चल रहा है, हमको तो सुनाई नहीं देगा साउंड, लेकिन फिर भी आपको इक्वल साउंड सुनाई देता है। क्यों? क्योंकि वैसा अरेंजमेंट किया जाता है। And that is nothing but the reverberation technique की तो जितने भी ऑडिटोरियम होते हैं, सिनेमा हॉल, थिएटर्स एंड बाकी कुछ ऐसे प्लेसेस होते हैं, उनका सीलिंग जाके देखना, उनका छत देखना, वो एक डिजाइन डिजाइन रहता है, उसमें कुछ होल्स रहेंगे, कुछ डिजाइन रहेगा, कुछ एंगल रहेगा, वो एक रिवर्बरेशन टेक्निक होता है जिसके हेल्प से जो भी मैं बोलूंगा वो वहां सुनाई देगा। अब ये जो मेरा ऑफिस है, ठीक है, जहां पे मैं वीडियो शूट कर रहा हूं, ये नॉर्मल है, जैसा घर होता है आपका सब वैसा ही है कि मैं जो बोल रहा हूं ना वो सुनाई दे रहा है, लेकिन जो एकदम दूर बैठा होगा ना उसको शायद नहीं सुनाई देगा। क्यों? क्योंकि ये नॉर्मल है, ये आवाज मेरी रिफ्लेक्ट नहीं होगी, रिवर्बरेशन नहीं होगा यहाँ पे। लेकिन अगर वही ऑडिटोरियम में होता तो मेरी आवाज जो है गूंजेगी, रिवर्बरेशन होगा तो सबको सुनाई देगा। तो ये होता है कंस्ट्रक्शन का फर्क, इसीलिए ऑडिटोरियम बनाने में, थिएटर बनाने में खर्चा होता है ना यार, ये समझा करो बात। तो इसी को बोलते हैं हम लोग रिवर्बरेशन, ठीक है। एक होता है सोनार, इसको भी समझ लो फटाफट से। सोनार का फुल फॉर्म लिख देता हूं मैं, sound of navigation and ranging, sound of navigation and ranging. तो होता क्या है, इसका इस्तेमाल खासकर शिप्स वगैरह में किया जाता है। समझ लो कि मेरे पास एक समुद्र का जहाज है, ठीक है, क्या है, समुद्र का जहाज है, और ये किसके अंदर है, समुद्र के अंदर, ठीक है, ये आपका क्या है, समुद्र है, ठीक है, ये जहाज है आप लोग का, ठीक है। तो इसमें दो चीज होती है, एक होती है ट्रांसमीटर और दूसरी होती है रिसीवर। क्या बोला मैंने, एक होता है ट्रांसमीटर दूसरा होता है रिसीवर, ठीक है। तो होता क्या है, आप समझ लो कि ये पूरा क्या है, समुंदर है आप लोग का, ये पूरा क्या है, समुंदर, ये पूरा गहराई में समुंदर है, ठीक है। अब समझ लो कि ये, ये शिप जाके चल रहा है। अब शिप ने, शिप का जो भी ड्राइवर रहेगा, जिसको हम लोग कैप्टन बोलते हैं नॉर्मल तौर पे, तो जो कैप्टन रहेगा अभी नॉर्मली उसको पता चल रहा है कि मैं समुद्र के ऊपर चल रहा हूं, ठीक है। तो कभी-कभी क्या होता है, उसको एंकर गिराना होता है। एंकर मतलब क्या होता है, जहां पे वो गिराएगा वहां पे शिप जाके रुकेगा, बड़ा सा एक एंकर होता है। तो एंकर कैसा गिराओ कि कितनी गहराई है, ये समुद्र की कितनी गहराई है, या फिर कोई सबमरीन है क्या इसके नीचे, बड़ी बड़ी शिप्स होती है ना सबमरीन वाली, ठीक है, सबमरीन है क्या इसके नीचे, तो ये सब चीज कैसे पता लगेगा, कोई नीचे ऑब्स्टिकल तो नहीं आ गया। कुछ जो नेवी में काम करते हैं, शिप्स में काम करते हैं, सबमरीन में, वो लोग को पता होना चाहिए कि कितनी गहराई है, कोई ऑब्स्टिकल तो नहीं आया, कोई दूसरा जहाज तो नहीं है, कोई दुश्मन का जहाज तो नहीं है, ये कैसे पता चलेगा। तो नॉर्मली क्या होता है मैं आपको बताता हूं। तो जो शिप्स होते हैं उसमें लगा रहता है ट्रांसमीटर एंड रिसीवर। ट्रांसमीटर क्या करता है, अल्ट्रासोनिक साउंड को भेजता है वेव्स के फॉर्म में। क्या भेज रहा है, वेव्स के फॉर्म में अल्ट्रासोनिक साउंड भेज रहा है। समझ लो ये जमीन यहां पे खत्म हो गई, लास्ट लास्ट समुद्र की गहराई यहां तक है, ठीक है। तो ट्रांसमीटर क्या करेगा, सिग्नल को ट्रांसमिट करेगा। सिग्नल मतलब क्या, अल्ट्रासोनिक साउंड को ट्रांसमिट किया। जब ट्रांसमिट कर रहा है तो ये पूरा पानी है ना, तो पानी के बीच में तो कोई रुकावट है नहीं, तो वो ट्रैवल करेगा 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 करेगा, यहां तक आ गया, यहां पे तो जमीन आ गया, क्योंकि समुद्र के नीचे भी एक जमीन होता है ना गहराई में, जहां खत्म होता है समुद्र जाके, पता है ना आप लोग को। तो यहाँ पे समझ लो समुद्र खत्म हो गया। अब ये जो वेव्स यहां तक आ रहा था टकराया, अब टकराने के बाद रिफ्लेक्ट भी करेगा, क्योंकि कोई भी वेव्स टकराने के बाद रिफ्लेक्ट करता है, तो ये रिफ्लेक्ट करेगा, समझ लो ये रिफ्लेक्ट करके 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 कहां तक आएगा, रिसीवर के पास आएगा। ये क्या है, रिसीवर। ट्रांसमीटर का काम होता है ट्रांसमिट करना सिग्नल को, अल्ट्रासोनिक साउंड को, और रिसीवर का काम होता है रिसीव करना। तो ट्रांसमीटर ने भेजा, रिसीवर ने रिसीव किया, तो उसको कितना समय लगा वो कैलकुलेट किया जाता है। समझ लो इसको पांच सेकंड लगा ट्रांसमिट करने में, और घूम के आने में वापस से पांच सेकंड लगा, तो पांच प्लस पांच कितना हो जाएगा, दस सेकंड हो जाएगा। टाइम मुझे पता है, ठीक है। डिस्टेंस अगर मुझे जानना है, ठीक है, तो दो ही चीज चाहिए, speed is equal to distance upon time. ये फॉर्मूला आपका क्या होता है, speed is equal to distance upon time. समझ लो कि मुझे पता करना है कि ये पानी का डिस्टेंस कितना है, मतलब ये समुंदर कितनी गहराई में है, खत्म कहां पे हो रहा है, अगर मुझे पता करना है तो मैं क्या करूंगा, मुझे पता है स्पीड कितनी स्पीड से मैंने भेजा, जो साउंड होगा उसको समझ ले मैंने 200 के स्पीड से भेजा, क्योंकि साउंड तो कितने स्पीड में भेजना है वो मेरे ऊपर है, मतलब जो शिप चला रहा है उसके ऊपर है, तो उसने एक स्पीड से भेजा, मतलब उसको स्पीड पता है, टाइम भी पता चल गया क्योंकि इतने सेकंड में वापस आ गया, उसने रिकॉर्ड कर लिया, टाइम भी पता है, तो स्पीड पता है, टाइम पता है, तो डिस्टेंस निकाल सकता हूं क्या, निकाल सकता हूं ना। डिस्टेंस निकालने के लिए स्पीड और टाइम को मल्टीप्लिकेशन करना पड़ेगा, मिल जाएगा। तो इसी प्रकार से कई सारे नेवी में, कई सारे शिप्स में, बड़े बड़े इसमें ये यूज होता है, और इसके हेल्प से हम पानी की गहराई एज वेल एज इसके नीचे कुछ ऑब्स्टेकल तो नहीं है, वो सभी चीज पता लगाया जा सकता है, और इसी को बोलते हैं sonar technique, that is sound of navigation and ranging. याद रहेगा, पूरा डिटेल में एक्सप्लेन ऑलरेडी किया हुआ है, इसको भी ऑलमोस्ट डिटेल में बता दिया सब चीज, लेकिन उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलो अब जाते हैं हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पे। सोनोग्राफी पढ़ाऊंगा, लेकिन उसके पहले ये जो टॉपिक है इसको मैं करा देता हूं, क्योंकि अभी सोनार मैंने पढ़ा है, तो सोनार के ऊपर एक न्यूमेरिकल सॉल्व कर लेते हैं फटाफट से। तो अल्ट्रासोनिक Waves are transmitted towards the sea within the help of sonar, the reflected sound is received after 4 second. मतलब जो साउंड आ रहा है, ठीक है, वो 4 सेकंड पे आ रहा है, ठीक है, 4 सेकंड पे जो रिफ्लेक्टेड साउंड है वो आ रहा है। मतलब कहीं ना कहीं जो एक शिप होगा, मतलब सेम वही चीज है जो मैंने आपको बताया कि जो शिप होगा, शिप, वो शिप ने क्या किया, साउंड को भेजा, ठीक है, क्या किया, जो शिप होगा उसने क्या किया, साउंड को भेजा, और साउंड जो भेजा गया उसको वापस आने में, मतलब भेज के वापस आने में 4 सेकंड लगा, तो सिर्फ भेजने में कितना लगेगा, टी अपॉन टू, यानी कि फोर अपॉन टू हो जाएगा, that is 2 second. तो सिर्फ भेजने में, मतलब देखो यहाँ पे कहा गया, ये जो मैंने आपको बताया ट्रांसमीटर ये साउंड को भेज रहा है, तो सिर्फ भेजने में कितना लगा यहाँ पे, पहले बोल रहा है कि ये पूरा भेजा और वापस आया, तो 4 सेकंड में आया, तो इसका आधा होगा ये, मतलब 2 सेकंड में गया होगा, तो हमारा जो ये मिलेगा आप लोग को टाइम मिलेगा, कितना मिलेगा, 2 सेकंड, 2 सेकंड टाइम मिल गया, ठीक है। और क्या बोल रहा है यहाँ पे, देखो ध्यान दो, और क्या चीजें हम लोग को यहाँ पे बोल रही है, स्पीड जो है ना साउंड की वो देके रखी है, यहाँ पे मैंने लिखा नहीं, that is velocity of sound, यहाँ पे उन्होंने दे रखा है वेलोसिटी ऑफ साउंड जो है वो है 1550 मीटर पर सेकंड, मतलब इतनी स्पीड से जो है साउंड जा भेजा गया, 1550 में भेजा गया। अब मुझे पता है हमको क्या निकालना है, what is the depth of sea, मतलब गहराई कितनी है, मतलब क्या निकालना है, डिस्टेंस निकालना है, distance is equal to question mark, we know velocity is equal to distance upon time, ठीक है। तो स्पीड मुझे पता है, वेलोसिटी कितना है 1550 is equal to distance मुझे निकालना है, टाइम मुझे पता है 2 सेकंड का, मल्टीप्लाई कर दो, तो देयरफॉर डी will be, मतलब जो डिस्टेंस है, जो गैप डेप्थ है, जो गहराई है डेप्थ, उसको निकालने के लिए मतलब 1550 को 2 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो 1550 मल्टीप्लाई बाय 2 मतलब कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 3100, कितना हो जाएगा 3100 मीटर। मतलब उस शिप जो ऊपर पानी में है उसका जो समुद्र का गहराई है वो कितना है, 3100 मीटर, 3100 मीटर मतलब 3 किलोमीटर, 3.1 किलोमीटर हो गया, मतलब कितना गहरा है सोचो, 3 किलोमीटर अंदर तक गहराई है उसका। कितने सेकंड में कैलकुलेट किया, 2 सेकंड नहीं लगेगा क्योंकि 2 सेकंड में टाइम है, 2 सेकंड में वो शिप वाला कैलकुलेट करके बता देगा कि इस समुद्र के अंदर गहराई कितनी है, और इसी को बोला जाता है ना सोनार टेक्निक। तो ये सब न्यूमेरिकल इंपॉर्टेंट है, इसके लिए मैंने करा दिया, ठीक है। एक और टॉपिक है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, जो मैंने आपको अभी अभी बताया, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, सोनार बोलते हैं। तो इसको भी फटाफट से देख लेते हैं क्या है ये सोनार, ठीक है, ध्यान देना, ठीक है। सोनार, सॉरी सोनार मैंने बता दिया, और क्या बच गया इसमें चेक कर लेते हैं हम लोग। हाँ, सोनोग्राफी एक बच गया था, चलो सोनोग्राफी मैं आपको बता देता हूँ। सोनोग्राफी जैसे मैंने बोला कि हमारा जो इंटरनल ऑर्गन्स होता है, क्या होता है, इंटरनल ऑर्गन्स, इसका हम लोग को इंस्पेक्शन करना है एक तरीके से। जैसे कि कभी-कभी क्या होता है कि हमारे ना अंदर के ऑर्गन्स में पेन होने लगता है, जैसे कि अभी मेरा एक फ्रेंड है, अभी अभी जस्ट एडमिट हुआ है, ठीक है, मेरे बिल्डिंग में ही रहता है। तो वो जो फ्रेंड है ना उसको यहाँ पे पेन होने लगा, ठीक है ना, यहाँ पे पेन होने लगा मतलब उसको कहीं ना कहीं कुछ इंटरनल प्रॉब्लम है। अब वो इंटरनल प्रॉब्लम हम लोग यहाँ से डॉक्टर देख के नहीं बता सकता, उसके लिए मुझे कुछ टेस्ट करना पड़ेगा। तो होता क्या है कि ये सोनोग्राफी में क्या होता है ना, ये जो अल्ट्रासोनिक साउंड वेव्स होता है, अल्ट्रा साउंड जिसको बोलते हैं, अल्ट्रासोनिक साउंड वेव्स जो होता है ना, इसको हमारे यहाँ से अंदर से पास किया जाता है, जो कि बहुत नॉर्मल होता है। आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपके यहाँ से साउंड भेजा जा रहा है, क्योंकि साउंड है ना यार, क्या ही तकलीफ देगा हम लोग को, कुछ तकलीफ नहीं देता है। तो साउंड भेजा जाता है और उसका कनेक्शन होता है एक कंप्यूटर से, एक कंप्यूटर स्क्रीन पे, एक बड़ा सा कंप्यूटर स्क्रीन होता है, उस पर हमारा जो इंटरनल ऑर्गन्स है ना, उसका फिगर जो है, उसका जो डायग्राम है वो बनने लगता है, वो बनने लगता है और थोड़ा ब्लर ब्लर दिखाई देता है। कभी आपने देखा होगा यार कि जो फीमेल होते हैं, प्रेग्नेंट होते हैं, तो वो बेबी का एक वो दिखाते हैं थोड़ा सा कि हल्का हल्का बेबी जैसा ऐसा दिखने वाला है, ठीक है ना, वो सब चीज तो वो चेक किया जाता है कि यार नॉर्मल है कि नहीं। तो इंटरनल ऑर्गन हो गया, जब विमेन प्रेग्नेंट होती है तो उस टाइम पे देखा जाता है। किडनी स्टोन जब होता है कि यार कहाँ पे स्टोन है, मतलब किडनी में है, ठीक है, गैल ब्लैडर में है कि कहाँ स्टोन किधर है आपका, वो देखा जाता है। तो ये सब चीज के लिए जो सोनोग्राफी टेक्निक है वो यूज किया जाता है। और इसमें जो है ना प्रोब और जेल, ठीक है ना, प्रोब एंड जेल का इस्तेमाल किया जाता है। एक प्रोब होता है, एक मशीन होता है, इसमें जेल लगा के नॉर्मली इस्तेमाल किया जाता है, उसमें से साउंड वेव्स को भेजा जाता है, जिसका एक इमेज नॉर्मल तैयार होता है। और ये पेनलेस होता है, मतलब इसमें कोई भी पेन नहीं होगा आपको, पेनलेस मेथड होता है। और पूरा ज्यादा डिटेल में आप पढ़ सकते हो हमारे लेक्चर्स में। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज जो है बहुत ईजी तरीके से समझ में आ गया होगा। क्लियर क्लियर हो गया दोस्तों? तो उम्मीद कर रहा हूं ये जो हमारा LMR Revision था, जो हमने बहुत ज्यादा फास्ट फॉरवर्ड तरीके से लिया है इस चैप्टर Study of Sound का, ये उम्मीद करता हूं आपको अब पसंद आया होगा, ठीक है। तो बहुत सारी चीज हमने फटाफट तरीके से रिवाइज करा दी, बस आपकी जिम्मेदारी है, आप जो भी टॉपिक्स मैंने पढ़ा है उसको अच्छी तरीके से बुक निकाल के याद करो, उसके क्वेश्चन आंसर्स को लर्न करो और अच्छे से प्रैक्टिस करके लेना। और ज्यादा डिटेल में वापस पढ़ना है तो हमारे लेक्चर वीडियोस अवेलेबल है, ठीक है। चलो फिर आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कॉमेंट करके जरूर से बता देना। वीडियो पसंद आया है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना, और अगर पहली बार आए हो चैनल पे तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे हमारे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.